मित्रो आप सभी का स्वागत करता हूँ एक वार फिर से आपके और हमारे यूट्यूब चैनल प्राचीन परंपरा पर अंग के जोतिस सास्त्र में बताया गया है दोस्तों कि यदि आपको 222 याने की 2222 आध्यात्मिक अंग आपको बारवार दिखाई दे रहे हैं किसी भी कि जैए कजाई आपको 2222 आपको सफल वनाने में आपकी मदद कर रही है इसंकेतों को आपको समझने की जरूरत है मित्रों त्रिपल टू का मतलब होता है कि यदि आपको जब भी त्रिपल टू दिखाई दे तो यह एक संकेत होता है कि आपको ब्रह्मांड पर अपना भरोसा रखना चाहिए चीजें आपके पक्ष में काम कर रही हैं और उसका आपको रजल्ट मिलने वाला है इस तरह का अंक इस बात की ओ संकेत करता है कि आपको ब्रह्मांड पर विस्वास बनाए रखना है मित्रों एक बात मेरी हमेशा याद रखना कि जब भी आपको आध्यात्मिक अंक दिखाई देते हैं तो यह एक आपको क्या करना है आपको ब्रम्हांड की उर्जाओं के साथ अपनी उर्जा को connect करना ही होगा तभी आपके लिए चीजे कारे करेंगी जब तर आप उस energy को उस vibrations के साथ अपने आपको connect नहीं करेंगे तो चीजे आप पर काम नहीं कर पाएंगी तो यह आपको हांड की frequencies या फिर कहा जाए तो energy से खुद को align करना ही पड़ेगा आध्यात्मिक अंक का दिखाई देना कोई सैयोग की बात नहीं होती है कोई मजात नहीं चल ला है मित्रों आपको समझना चाहिए और आपको इसको serious लेना ही चाहिए और आपको जागरत अवस्ता में इसको serious लेना चाहिए दोस्तो आध्यात्मिक अंक का दिखाई देना इस बात की और भी संकेत करता है कि आप law of attraction या फिर कहा जाए तो आकर्षरण के सिध्धान पर कार कर रहे हैं आप लगतार ऐसी चीज़ के बारे में सोच रहे हैं जिसे आप अपने जीवन में लाना चाहते हैं इसलिए आपके साथ में ब्रम्हांड की और जाएं आपकी मदद करने लगती हैं तो यदि आपको त्रिपल टू जब भी दिख जाए तो आपको हमेशा यह अपने दिमाग में रखना हैं कि चीज़ें आपके लिए कार कर रही हैं बस आपको उन पर विस्वास बनाए रखन है मित्रों आध्यातमिक हंक हर किसी व्यक्ति को दिखाई नहीं देता यह सिर्फ आध्यातमिक रास्ते पर जो लोग चलते हैं जो के अंदर वह एनरजी आ जाती हैं या फिर जो व्यक्ति अंदर से जागने लगता उनी लोगों को आध्यात्मिक अंक दिखाई देते हैं तो यदि आपको आध्यात्मिक अंक कोई भी दिखाई देता है तो आपको अपने आपको ब्रह्मान पर समर्पित करना चाहिए फिर देखिए मित्रों आपकी जीवन में जरूर ही चमतकार होना सुरू हो जाएंगे तो म वित्तरों उम्मीद करता हूँ मेरे दोरा दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी पसंद आई तो हमारे चैनल प्राचीन परंपरा को सब्सक्राइब लाइक से जरूर करें